Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज की क्लासेस में हम पढ़ेंगे intermediate goods and final goods को हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। लास्ट क्लास में हमने ये समझ लिया था कि कोई भी कमोडिटी है वो एक टाइम पर इंटरमीडिएट होता है और वही सेम कमोडिटी एक टाइम पर फाइनल गुड्स भी होता है। अब कौन से गुड्स इंटरमीडिएट है या कौन से गुड्स फाइनल है, ये किसी पर्टिकुलर गुड्स के ऊपर टैग नहीं होता, ये उसके यूजेस पे डिपेंड करता है। अगर कोई गुड्स रीसेल के पर्पज से है या कोई गुड्स उस, उसको आगे बेच रहे हैं या फिर उसमें वैल्यू एडिशन कर रहे हैं या फिर उसमें प्रोडक्शन की और भी कुछ एक्टिविटी एड ऑन कर रहे हैं, तो उस सिचुएशन में वो गुड्स हमारा इंटरमीडिएट गुड्स है। अगर गुड्स उस स्टेज पर पहुँच जाता है जहाँ पर उसके अंदर अब वैल्यू एडिशन नहीं होगा या प्रोडक्शन की कोई एक्टिविटी उसके अंदर ऐड नहीं होगी, तो उस स्टेज में पहुँचने के बाद वही सेम गुड्स आपका फाइनल गुड्स की कैटेगरी में आ जाता है। एक एग्जांपल के लिए मैं आपसे एक एग्जांपल ले रहा हूं, जैसे कि चपाती अगर एक होटल में है तो वहाँ पर तो उसमें वैल्यू एडिशन होगा, उसने दो रुपए की लागत में बनाया होगा तो वो आपको पाँच रुपए में बेचेगा, तो वो आपके लिए उसको तो वैल्यू एडिशन कर रहा है, तो वहाँ उस फॉर्म में चपाती की वैल्यू एडिशन हो रही है, इसलिए वो इंटरमीडिएट गुड्स है। वही चपाती आपके घर में है या फिर आप उसको लेके घर आ गए तो आप उससे कोई वैल्यू एडिशन नहीं करने वाले, तो वो आपके लिए फाइनल सेम चपाती अब, अब इस सिचुएशन में फाइनल गुड्स की कैटेगरी में आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मेडिसिन यूज कहां हो रहा है ये देखिएगा। अगर एक मेडिकल शॉप पर है तो ऑब्वियसली वो इसकी वैल्यू एडिशन करके आगे पास करेगा, इसको बेचेगा, तो उस सिचुएशन में ये इंटरमीडिएट गुड्स है। और आपने अपनी बीमारी के लिए आपने उसको लिया है, भगवान ना करे आपको दिन देखना पड़े। एक एग्जांपल ले रहा हूं कि मान लीजिए आप अपने अपने यूजेस के लिए आप ले रहे हैं, विटामिन की टैबलेट ले रहे हैं अपने यूजेस के लिए, तो उस सिचुएशन में आप जो के लिए यही सेम मेडिसिन आपके लिए फाइनल गुड्स की कैटेगरी के अंदर आ जाएँगे। तो यहाँ पर आपके पास में एक ही गुड्स है, अगर वो वैल्यू एडिशन होगा या प्रोडक्शन का कुछ एक्टिविटी उसमें ऐड होगी तो इंटरमीडिएट। अगर वो अब यहाँ आ चुका है, अब इसमें ना तो कोई वैल्यू एडिशन होगी ना तो इसमें कोई और एक्टिविटी होगी प्रोडक्शन की, तो ये मेरा क्या हो गया, फाइनल गुड्स हो गया। बात करते हैं अब आपको एक फर्म देखने को मिलता है और एक हाउस होल्ड। हाउस होल्ड का मतलब अपने घर के बारे में आप सोच सकते हैं, घर में कौन सी चीजें कहाँ रखी हुई हैं, कैसी रखी हुई हैं, वो सारा आपका हाउस होल्ड हो गया। फर्म के बारे में आप सोचिए, किसी एक फैक्ट्री में आप गए और घूमने के लिए आप देख रहे हैं फैक्ट्री में यहाँ मशीन रख रही है, लगी हुई है, जो चीनी के मिल में गए, ये मशीन है, ये गन्ना पीसती है, आप देख रहे हैं गन्ने पड़े रॉ मटेरियल, ये देख रहे हैं आप कोयला वगैरह पड़ा है यहाँ पर जिससे कि वो उसको गन्ने के रस को पकाते हैं। आप देखते हैं कि यहाँ पर फिर चीनी वगैरह बन के तैयार है, यहाँ देख रहे हैं माल पैक होकर रेडी है आगे जाने के लिए। एक फैक्ट्री में सिचुएशन देखते हैं।
और एक अपने घर में देखते हैं कि ये घर में रेफ्रिजरेटर है, घर के अंदर ये बेड है, घर के अंदर अलमारी है, घर के अंदर बर्तन पड़े हैं, खाने का सामान पड़ा हुआ है, घर के सीन, दोनों सीन अलग अलग होते हैं। तो अगर आप एक फैक्ट्री में जब जाते हैं तो उस फैक्ट्री के अंदर एक गुड्स आपको मिलेगी, कैपिटल गुड्स, मतलब एक मशीनरी एंड इक्विपमेंट्स देखने को मिलेंगे आपको। वो क्या करते हैं, वो आउटपुट में लॉन्ग रन तक आपको हेल्प प्रोवाइड करता है एक फर्म को। बार बार उसका यूज होगा, एक 10-20 साल उसका लाइफ एस्टिमेशन होगा और उसमें बार बार प्रोडक्शन में वो आपको हेल्प करेगा। तो वो जो इक्विपमेंट्स है ना, प्लांट एंड जो मशीनरी है, वो कैपिटल गुड्स होता है उस फर्म का। और बाकी का सबका आप ले लो, उस मशीन को छोड़ के आप कोल कोयला ले लो, वहां पे पड़ा हुआ जो है शुगर केन ले लो, वहां पे पड़ा हुआ आपका शुगर जो चीनी है वो ले लो, सब कुछ आप ले लीजिए। तो कैपिटल गुड्स ही आपका फाइनल गुड्स होगा, क्योंकि वो वहीं यूज होकर खत्म हो जाना है, स्क्रैप में चला जाना है। बाकी सारी चीजें क्या होंगी, वैल्यू एडिशन होकर के आगे बिक जाएंगे। कैसे एक गन्ना आया जिस कीमत पे, चीनी उसी कीमत पे थोड़ी बिकेगी, अपना प्रॉफिट रख करके आगे वैल्यू ऐड करके बेचेगा। कोयला जिस कीमत पे लाया उसमें ही वैल्यू एडिशन कर देगा बना बनाने में, सबका सारे कॉस्ट तो निकालेगा, बेचेगा उसको, कोयला नहीं बेचेगा, कोयले का यूज तो करेगा, वो रिकवर तो करेगा आगे। तो इसलिए एक फर्म के बारे में बात करूं तो कैपिटल गुड्स फाइनल गुड्स है, बाकी सब इंटरमीडिएट है। और एक हाउस होल्ड की मैं बात करूं तो हाउस होल्ड में सब कुछ सब कुछ फाइनल गुड्स है। क्लियर है बच्चे? ये आप मोटा मोटा कैटेगराइज यहां पर आप कर सकते हैं। क्लियर है? कोई डाउट? दूसरी बात, एक गवर्नमेंट कंजम्पशन भी होता है, उसके बारे में बात करूंगा, पहले आप ये देखिएगा। खैर गवर्नमेंट कंजम्पशन क्या होता है, आप चलिए मुझे ये बता दीजिए, गवर्नमेंट कंजम्पशन क्या होता है, मैं बताता हूं। देखो, अब गवर्नमेंट कंजम्पशन का मतलब आपको लग रहा होगा कि जो राष्ट्रपति भवन है, जो राष्ट्रपति खाना खाते हैं, ये गवर्नमेंट कंजम्पशन है। ठीक है, बट गवर्नमेंट कंजम्पशन का मतलब होता है जो पब्लिक के लिए फ्री में अवेलेबल है, वो सब गवर्नमेंट कंजम्पशन की कैटेगरी में आता है। पार्क, ये पार्क पे जो खर्च कर रही है, पार्क बनाने पे गवर्नमेंट जो है कंजम्पशन में आ जाता है। क्लियर है बच्चे? मेडिसिन जो सरकारी हॉस्पिटल में मेडिसिन होते हैं, ये गवर्नमेंट कंजम्पशन का पार्ट है। क्लियर है बच्चे? जो गवर्नमेंट स्कूल्स में मिड डे मील वगैरह होते हैं, ये गवर्नमेंट कंजम्पशन का पार्ट है। जो चीज फ्री में पब्लिक वेलफेयर के लिए गवर्नमेंट अवेलेबल करवाती है, वो सारी चीजें गवर्नमेंट कंजम्पशन की कैटेगरी में आती है। और गवर्नमेंट कंजम्पशन की चीजें को हम इंटरमीडिएट गुड्स की कैटेगरी में नहीं रखते, इसको हम फाइनल गुड्स में रखते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट उसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं करेगी। मिड डे मील मिल रहा, मिल, आपको स्कूल में मिला, कंजम्पशन हो गया खत्म, कोई वैल्यू एडिशन थोड़ी करेंगे आप उसका, तो फाइनल गुड्स हो गई। क्लियर है? अब यहां देखें, अब यहां पर आपको जो है अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आगे चल के आपका कैसे आएगा कि national income में किसको हम इंक्लूड करें या नहीं करें। ऐसा क्वेश्चन थ्योरेटिकल आ सकता है, कई बार आया भी है, तो वहां पर आप फिर चीजें आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। इसलिए स्टार्टिंग में ही आप कैटेगराइज कर लीजिए कि इंटरमीडिएट कौन सा है, फाइनल गुड्स कौन सा है।
पहला है देखिएगा, पेपर परचेस बाय पब्लिशर। एक पब्लिशर है जो किताब छापता, उसने पेपर खरीदा, तो क्या है ये, इंटरमीडिएट है या फाइनल है? ऑब्वियसली ये एक इंटरमीडिएट गुड्स है। क्यों? क्योंकि वो उस पेपर को आगे बेचेगा। एक पब्लिशर है, अगर वो दस रुपए के पेपर खरीद रहा है तो दस रुपए की किताब की कीमत नहीं रखेगा, वो उससे ज्यादा रखेगा। तो कहीं ना कहीं उसने पेपर को क्या कर दिया, आगे रीसेल कर दिया, इसलिए ये एक इंटरमीडिएट गुड्स है। It is an intermediate as paper is use for the further production during the same year. उसका फर्दर जो है आउटपुट होगा, क्योंकि उस पर वो लिख करके उसकी वैल्यू जो है उसकी एडिशन कर देगा। Furniture purchased by a school, भैया स्कूल ने एक फर्नीचर परचेज करा, अब स्कूल के लिए फर्नीचर एक एज अ, अब अगर आप इसको प्राइवेट स्कूल कहते हो, अब, अब स्कूल के मन में डाउट आएगा सर प्राइवेट स्कूल है गवर्नमेंट स्कूल है, मैं बताता हूँ दोनों। प्राइवेट स्कूल है अगर आपके पास में, तो प्राइवेट स्कूल में furniture as a capital goods हो गया, रॉ मटेरियल वगैरह, चौक वगैरह, डस्टर वगैरह, ये सारी चीजें रॉ मटेरियल है वहां पे। बाकी जो ये डेस्क है ये लॉन्ग रन तक आप पढ़ के जाएंगे, फिर आपके बाद जो बैच आएगा वो भी पढ़ेगा, आप वो जाएगा उसका जो बैच आएगा वो भी पढ़ेगा, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आपके बच्चे ही पढ़ेंगे वहां उसी डेस्क पे बैठ करके। तो लॉन्ग रन तक सर्विस के प्रोडक्शन में ये उस फर्म में हेल्प प्रोवाइड करवा रही है, इसलिए स्कूल के अंदर डेस्क एक कैपिटल गुड्स होता है। अगर मैं एक प्राइवेट स्कूल की बात कर रहा हूं, और मैंने पहले क्लियर कर दिया कि कभी भी कोई कैपिटल गुड्स हो उसको आपको फाइनल गुड्स की कैटेगरी में रखना है, क्योंकि वो डेस्क वहीं पर यूज होकर खत्म हो जाना है, उसके बाद उसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं होनी है, वो आगे रीसेल नहीं होना है। अब बात करता हूँ गवर्नमेंट स्कूल में है, तो गवर्नमेंट स्कूल में आप इसको गवर्नमेंट कंजम्पशन ही मान सकते हैं, या फिर वहां पे, वहां पे कैपिटल गुड्स है, तो इसलिए फर्नीचर स्कूल के अंदर है तो ये एक इन्वेस्टमेंट हो गया और ये एक फाइनल गुड्स हो गया, because it's produce for the investment. उसके बाद मतलब investment means capital goods, investment का मतलब यहाँ पे है capital goods. Milk purchase by household, एक हाउस होल्ड ने मिल्क, मिल्क परचेज करा, एक हाउस होल्ड ने बच्चे मिल्क को परचेज करा, हाँ जी, तो यहां पर आप देखेंगे milk purchase by household. तो भैया आपके घर में जो दूध आता है सुबह सुबह, आप चाय बना के पी लेते हैं, उसको कोई बेचते थोड़ी है आप उसको, तो इसलिए वो फाइनल कंजम्पशन हो गया, और फाइनल कंजम्पशन का मतलब फाइनल गुड्स। तो it is an final product as it is used by the household for the final consumption. आगे आपके पास में आ गया purchase of rice by a grocery shop.
एक ग्रोसरी शॉप है और वो राइस को बाय करता है, तो ग्रोसरी शॉप क्या करेगा, उसको उसमें और प्रोडक्शन एक्टिविटी कर करके आगे रीसेल कर देगा, इसलिए क्या ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स है, ठीक है। Coal use by manufacturing firms, ये ध्यान से समझो, coal use by manufacturing firm. अब फर्म होती है, स्टील की फर्म हो गई, बहुत सारी ऐसी फर्में होती हैं जहाँ पर कोल का प्रोडक्शन, जहाँ पे कोल को कोयले का इस्तेमाल करते हैं। ईंट की भट्टी हो गई, वहां पे जो है आ, कोयले का इस्तेमाल करते हैं ईंटों को सही मजबूत करने के लिए, जो कच्ची मिट्टी से ईंट बनाते हैं फिर उसको पकाते हैं, तो कोयले का यूज होता है। तो कोयला क्या है, मैंने क्या होता है, एक फर्म में दो ही चीजें हैं, फर्म की कमोडिटी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो, capital goods and other goods. तो फर्म क्या क्या है, कोयला किसी फर्म का कैपिटल गुड्स होता है क्या? वो प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक बार बार यूज आता है क्या? एक बार जलाया खत्म, स्वाहा। तो फर्म के अंदर अगर आप बात चल रही है तो सिर्फ कैपिटल गुड्स को ही फाइनल में रखेंगे, बाकी सबको उठा करके इंटरमीडिएट गुड्स में डाल देंगे। तो यहां पर आपके पास में जो coal use by manufacturing firm, तो उसके लिए कैपिटल गुड्स नहीं है ना, तो ये क्या हो गया, ये उसके लिए इंटरमीडिएट गुड्स हो गया। It is an intermediate products as coal is use for the further production, वो आगे प्रोडक्शन कर रहे, करवा रही है। Computer installed in in an office, ये क्या है, ये एक ऑफिस का कैपिटल गुड्स हो गया, बार बार तो इसका यूज होता रहेगा, इसलिए ये क्या है कि इन्वेस्टमेंट है। और ये मैंने बता दिया आपको कि कोई इन्वेस्टमेंट है, कैपिटल गुड्स किसी फर्म के अंदर क्या होता है, फाइनल प्रोडक्ट्स होता है। Coal use by a consumer households, भैया आप अपने घर में ठंड बहुत थी, हाथ सेकने के लिए कोयले का इस्तेमाल कर लिया, तो यहां पर तो कोई वैल्यू एडिशन नहीं होगी, क्लियर है। तो घर के अंदर कोई भी चीज आ जाए तो सबके सब फाइनल होता है, कोई भी चीज आ जाए तो ये फाइनल गुड्स हो गया आपके पास में। Mobile sets purchased by a mobile dealer, अब मोबाइल डीलर ने मोबाइल लिया है तो वो तो बेचेगा, रीसेल करेगा, वैल्यू एडिशन करेगा, तो ये इंटरमीडिएट गुड्स हो गया। घर में मोबाइल लिया है तो घर में तो कुछ भी लाओगे जो घर के अंदर आ गया फाइनल गुड्स हो गया, अब उसमें वैल्यू एडिशन नहीं होना। Mobile sets purchase by mobile dealer because this is in the, ये क्या है, ये एक इंटरमीडिएट गुड्स है क्योंकि उसको रीसेल करा जाएगा। Purchase of pulse by a consumer, भैया कंज्यूमर घर में आगे चीजें तो फाइनल गुड्स हो गई, क्लियर है बच्चे। Chalks and duster etcetera purchase by an school, ये पहला आपको समझ में आया नहीं है, बताओ जरा, क्लियर है बच्चे। अब आप यहां पर देखेंगे, आप अपना आंसर करेंगे, chalks duster etcetera purchase by school.
एक चौक डस्टर आपने क्या करा, स्कूल ने बाय करा, तो स्कूल को आप एज अ फर्म कंसीडर कर लीजिए। अब इस फर्म के अंदर क्या चौक एंड डस्टर एक कैपिटल गुड्स है जो प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक बार, सर्विस के प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक बार बार ये यूज में आएगा, नहीं आएगा ना। चौक यूज कर रहे हैं, खत्म हो रहा है साथ साथ। तो ये हमारे लिए क्या है, ये हमारे लिए एक कैपिटल, किसी फर्म के अंदर कोई कैपिटल गुड्स है तब फाइनल, अदरवाइज सबका सब इंटरमीडिएट होता है, इंटरमीडिएट में आ जाएगा। These are intermediate products because these are the taken to be used up the completed during the same year. उसी साल खत्म हो जाना है, जो अगले साल भी ट्रांसफर हो जाता है वो हमारा कैपिटल गुड्स होता है ना। Fertilisers used by the farmer, तो फार्मर के लिए भी ट्रक हो गया, ये सारी चीजें कैपिटल गुड्स हैं जो अगले साल भी यूज में ला, लाएगा। फर्टिलाइजर यूज करा खत्म, तो उसके लिए भी क्या हो गया, ये एक फार्म चीजें को यहाँ पे भी गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन यहाँ पे कैपिटल और अदर गुड्स में डिवाइड कर लो तो कैपिटल गुड्स तो नहीं है ना ये चीजें। फर्टिलाइजर लॉन्ग रन तक गुड्स के प्रोडक्शन में आपको बार बार यूज तो नहीं आएगा ना, इसलिए इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर आ जाता है, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स आ गया। Printer purchase by a lawyer, भैया एक लॉयर ने प्रिंटर परचेज करा तो लॉयर का काम है वकालत करना, ना कि प्रिंटर को बेचना, वो उसके पास ही यूज में आके खत्म हो जाएगा, तो मतलब कि आगे रिसेल नहीं होगा, तो ये फाइनल गुड्स है, फाइनल प्रोडक्ट है। Wheat use by the flour mill, भैया जो है वीट का इस्तेमाल कर रहे हैं एक आ, आटे की चक, चक्की एक जो आटा बनाती है, और वो गेहूं से ही आटा बनाती है, गेहूं को खरीदती है, तो गेहूं को क्या कर रही है वो, वो ट्रांसफॉर्म कर रही है, मतलब प्रोडक्शन की अभी भी बाउंड्री के अंदर है ये, इसका मतलब ये है। दूसरा इसके अंदर वैल्यू एडिशन करेगी, जिस गेहूं को आटा बना करके उसकी कीमत अलग हो जाएगी, तो इसलिए उस सिचुएशन में आगे रीसेल कर रही है, तो ये आपका इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है। Unsold coal with trader at the year end, एक साल के एंड में जो है कोल बिका नहीं, अब ये अगले साल ट्रांसफर हो गया ना, तो ये फाइनल प्रोडक्ट के अंदर आ जाएगा, जो कि अगले साल ट्रांसफर हो जाए। Cotton use by the cloth mill, भाई साहब वो उस कॉटन का इस्तेमाल करके कपड़ा बना के बेचेगी, रीसेल हो जाएगा ये, तो ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स हो गया। क्लियर है, समझ में आया आपको यहां तक? बताएं जरा। वीडियो ऑफ है अभी, वीडियो ऑफ है क्या? गुनगुन, खुशी, वीडियो नहीं चल रही है अभी भी? क्लियर है ना? ठीक है।
हाँ जी देखिएगा, अभी तो हमारे बच्चे आज थर्ड क्लासेस हैं, तो आपको आज थर्ड तो सारी देखनी है आपने स्टार्टिंग से। Wheat use by household, एक हाउस होल्ड यूज कर रहा है इसको, तो वो जाहिर सी बात है वहीं पर उसका वैल्यू एडिशन नहीं होगा, उसको रीसेल नहीं करेंगे, तो ये फाइनल प्रोडक्ट्स के अंदर आ जाता है। Refrigerator install by a firm, तो फर्म के लिए आधा कैपिटल गुड्स हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया ये, तो ये आपके लिए क्या हो गया, फाइनल गुड्स हो गया। Sugar used by the sweet shop, अब एक स्वीट शॉप है वो शुगर यूज करता है तो मिठाई बनाता है, बाकी बेच देता है, तो इसलिए ये क्या हो गया, इंटरमीडिएट गुड्स हो गया। तो अब उम्मीद करता हूं कि भैया आपके जहन में, आपके रग रग में ये चीजें बस गई होंगी। क्लियर है, समझ में आ गया आपको बच्चे, कोई डाउट? तो अभी थोड़ा सा सिलेबस और कंटेंट में काफी कम कम डिलीवर कर रहा हूं, कारण उसके पीछे यही है कि बच्चे फिर उसको थोड़ा बैच जब स्टार्ट होता है तो चार पांच दिन आठ दिन देना होता है ताकि सही बच्चे इन्फॉर्म्ड हो जाएं और बैचेस में आ जाएं। लास्ट सेमेस्टर में जो माइक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर भी बहुत सारे बच्चे थे वो अभी तक अच्छे से इन्फॉर्म्ड नहीं है, तो आपका भी एक काम है कि आपको उनको इन्फॉर्म करना है। क्लियर है बच्चे? और दूसरी बात आप ये भी ध्यान रखेंगे, एक ऑप्शन आपके साथ में आज एक बात और डिस्कस कर लेता हूं मैं आपसे। देखिए, आप लोगों का b.com चल रहा है या फिर आप कह सकते हैं b.com ऑनर्स चल रहा है, लेकिन आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं कि उनको करियर में क्या करना है और इवन वो कर भी रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं वो कर रहे हैं जो उनको फ्यूचर में करना है, कोई प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर आ चुके हैं और उस चीज को कर रहे हैं। लेकिन आप में से भी मान लीजिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ये कर रहे हैं, अगर मान लीजिए सौ परसेंट है, ये संख्या जो है अगर सौ परसेंट स्टूडेंट की है, तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ मैं बताता हूं आप कितनी बड़े ब्लंडर मिस्टेक अपने आप किस तरीके से अपने करियर को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर रहे हो। इसमें से सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ कि बीस परसेंट स्टूडेंट, इन सौ में से सिर्फ बीस परसेंट स्टूडेंट जो है ये ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं क्या करना है और वो कर रहे हैं ये। अब बाकी बच गए रेस्ट ऑफ अस्सी परसेंट, एट्टी परसेंट स्टूडेंट, ये अभी भी कंफ्यूज है करना क्या है, क्लियर है? इसमें से भी क्या है कि इसमें से भी मान के चलो इस 80 परसेंट में से 80 परसेंट का जो क्राउड अपने पास में है, ये कंफ्यूज है कि करना क्या है bcom के साथ साथ। कुछ तो ये ऐसे कह रहे हैं कि हम bcom कर रहे हैं, हम bcom ऑनर्स कर रहे हैं। तो सर आपके bcom करने से या bcom ऑनर्स से कर लेने से उसके बाद आपको कोई नौकरी नहीं मिलनी, ये बात आप भी जानते हैं, मुझे खैर हाईलाइट करने की जरूरत नहीं है। अपने आस पड़ोस गली मोहल्ले में ऐसे बहुत सारे लोग आपको एग्जाम्पल के तौर पे मिल जाएंगे जिन्हें पापा के बिजनेस पे ही बैठना है तो ठीक है, उनके लिए ठीक ठीक है, हमने हम ग्रेजुएट हो रहे हैं, पढ़े लिखे कैटेगरी में आ जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेट बैठना बिजनेस पे ही है, तो वहां तक तो ये चीजें ठीक है। पर जिन्हें जॉब पे जाना है, कोई काम करना है, तो भैया आप सिर्फ bcom कर करके किसी काम के लायक नहीं रहेंगे, ये बात भी क्लियर है। bcom क्या, बीएससी क्या और बीए क्या, क्लियर है। सिर्फ इस पढ़ाई से आपको साथ में कुछ करना पड़ेगा। अब आपके जो है ना करियर का ऑप्शन कहां कहां मिलता है, एक तो ये 80 परसेंट बच्चे कंफ्यूज किस चीज में कि एक एमबीए करना चाहते हैं, कुछ बच्चे चाहते हैं कि यार हमारा जो है हम कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं, बैंक की नौकरी करेंगे कॉर्पोरेट में, मतलब प्राइवेट बैंक में, और एक गवर्नमेंट में, दो तरीके की। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि यार हम है ना ऑफिसर बनेंगे, एसएससी जो ऑफिसर बनेंगे। कुछ बच्चे ऐसा प्लान कर रहे हैं कि हम सीए करेंगे, वो करेंगे वाला तो उनसे तो अब होना नहीं है, जिनको करना है वो लग जाते हैं अब तक तो सीए में। अब ग्रेजुएट होने के बाद सीए करोगे क्या, चालीस साल में फिर सीए करोगे, फिर पचास साल में शादी करोगे, दो साल के बच्चे और आप ऊपर, कहानी खत्म हो जाएगी। हाँ जी, तो यहाँ पे सीए, एमबीए, ये सब कुछ कंफ्यूजन है बच्चों की। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ आपको एमबीए के लिए भी, अगर आपको एमबीए करना है, सारे रास्ते बता देता हूँ मैं आपको, और उसका एक रास्ता बताऊंगा, उस पर चलना है आपको। अगर बच्चे आपको एमबीए करना है तो आपको कैट के लिए अभी से लग जाना है, ये बात आप भी जानते हैं, क्योंकि एमबीए करने का आपको बेनिफिट तभी मिलेगा जब आप एक अच्छे कॉलेज, एक अच्छे यूनिवर्सिटी से अगर आप एमबीए कर रहे हैं। चलता फिरता आप सर्टिफिकेट कहीं से खरीद के लिए आए और बोलते हैं अपने आप को हमने एमबीए कर लिया, तो कोई प्लेसमेंट नहीं है, कोई नौकरी नहीं है। एमबीए के नाम पर आप जो है साबुन बेचते हुए नजर आएंगे वैन के अंदर, इको में। एमबीए में जो सुनते हैं ना कि इसको इतना पैकेज, इसको इतना पैकेज, वो यूनिवर्सिटी भी उस लेवल की होती है, आईआईएम, और वहां पे जाने के लिए आपको एमबीए का एंट्रेंस एग्जाम को आपको फेस करना पड़ेगा। तो अब एमबीए के एग्जाम, एमबीए का जो एंट्रेंस एग्जाम कैट होता है, ये कैट की प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। क्लियर है बच्चे? अब दूसरी बात है कि बैंक में जाना चाहते हैं कुछ बच्चे की, जब बैंक में जाएंगे कोई कॉर्पोरेट और गवर्नमेंट में कंफ्यूजन है, तो ये तो मैं कहता हूं बिल्कुल ही मत जाना, बिल्कुल मत जाना, साफ मना कर रहा हूं। ज्यादा ग्रोथ नहीं है, तीस पैंतीस हजार रुपए सैलरी में इतना वर्कलोड आपके ऊपर आएगा ना, इतना वर्कलोड आएगा आपके ऊपर, कि आप इतने परेशान और फ्रस्ट्रेट हो जाएँगे, अपने घर पे फ्रस्ट्रेट होके जाएँगे। आप गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जाइए अगर आपको बैंक की नौकरी करनी है तो। अब गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर आपको बैंक दे, दो नौकरी देगी, एक आईबीपीएस होता है बोर्ड जो कि एग्जाम लेकर के आपको अपॉइंट करती है, और एक एसबीआई ये अपना अलग एग्जाम लेकर के अपने एसबीआई बैंक में अलग अपॉइंट करती है, और बैंक में जो पोस्ट आपका प्रोविजनल ऑफिसर का जाता है, एक, एक तरीके से मान के चलिए आप असिस्टेंट मैनेजर। दूसरा आपके लिए हो गया कि यार सीए तो नहीं कर पाए लेकिन सीए ही करना था, तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं, आप एक चीज कर लो एसएससी के अंदर डबल एओ। डबल एओ अगर आप एसएससी के अंदर, एसएससी के अंदर क्या क्या रहता है, डबल एओ रहेगा आपके पास में, अकाउंटेंट आपके पास में रहेगा, एमईए हो गया, बताऊँगा क्या होता है ये, आपके पास में इंस्पेक्टर हो गया, आपके पास में सीबीआई क्राइम ब्रांच में जाना है आपको, या फिर जो बम ब्लास्ट ब्लास्ट होते हैं उसके इन्वेस्टिगेशन में जो सर्च होता है तो दूसरे कंट्री के जो आप सर्च करते हैं, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, या इसके अलावा भी आपको गजिस्टेड ऑफिसर या सेक्शन ऑफिसर में जाना है। ये सब पोस्ट की प्रोफाइल क्या है। डबल एओ क्या होता है कि सरकार, सीए क्या करते हैं, टैक्स सारे हिसाब बनाते हैं, और उसका हिसाब बनाने का एक मोटिव होता है कि मैं जिस फर्म में काम कर रहा हूं, जो तनख्वाह पा रहा हूं मैं, वहाँ पर इस फर्म को कम से कम टैक्स पे करना पड़े, इसलिए फर्म है उस हिसाब किताब को मैनेज करने के लिए, और ये कोशिश रहती है कि भैया कम से कम टैक्स पे करना पड़े गवर्नमेंट को, इसलिए उस हिसाब किताब को उस हिसाब से मैनेज करे। और जो सीए की स्टैंप होती है उसके बाद वो अप्रूव हो जाता है कि हिसाब किताब पक्का है। लेकिन सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि भैया जो सीए ने काम करके दिया हुआ है वो काम सही भी है, उसमें घोटाला है। तो वो होता है अकाउंटेंट ऑडिटर ऑफिसर। जब वो ऑडिट करने जाता है, बड़ी बड़ी फर्म जो है, जितने भी कॉर्पोरेट के बड़ी बड़ी फर्म देखोगे, like Axis bank, HDFC bank, या भी कोई भी बहुत बड़ी बैंक, ओएनजीसी बैंक, जियो, सबके पता नहीं कितने कितने सीए होते हैं, किसी के बीस बीस पचास पचास सीए होते हैं लोगों के पास में। जब अकाउंटेंट ऑडिटर ऑफिसर जब जाता है तो सारे सीए एक तरफ खड़े हो जाते हैं। मान के चलिए बाहुबली की एंट्री हो रही है, सबने ऐसा सर झुका दिया। बड़ी पोस्ट होती है डबल अकाउंटेंट ये सीए। और मैं आपको बता देता हूँ कमाल की बात क्या है, दुविधा क्या है। सीए में जितनी मेहनत लगती है ना सीए बनने में, उसके 25% के एफर्ट से डबल एओ बना जा, जा सकता है। और डबल एओ सीए से ऊपर की पोस्ट होती है, सैलरी इसकी 80,000 रहती है, रजिस्टर्ड ऑफिसर की रैंक होती है। 10-12 साल के बाद आपको फिर नीली बत्ती लाल बत्ती वाली गाड़ी मिल जाती है, आप एक ऊँचे पदवी पे आ जाते हो। और गवर्नमेंट का भी एक्सपेंस का आपको ऑडिट करना पड़ता है कि जो गवर्नमेंट एमएलए एक्सपेंस कर रही है ये जायज कर रही है, नाजायज कर रही है, या कर भी नहीं रही है और लिख रही है कि कर दिया खर्चा हमने पैसा, सबका ऑडिट करती है।
अकाउंटेंट की जॉब, भैया आप कहेंगे यार हमें अकाउंटेंट बनना है, प्राइवेट जॉब में जाना है, तो भैया वहाँ जाके क्या मिलेगा, पच्चीस तीस, यहाँ पे अकाउंटेंट बनेगे तो आपको साठ मिलेगा गवर्नमेंट में, एसएससी के अंदर, गवर्नमेंट जॉब में। कुछ बच्चों का पैशन है यार मैं ना एमबीए इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि मैं जो है फॉरेन कंट्रीज में जाना चाहता हूँ। एमईए करो, फॉरेन कंट्री में जाओगे आपको अपने पैसे लगेंगे, एमईए करोगे आपको सरकार अपने पैसे से भेजेगी। Ministry of external affair embassies के अंदर जॉब होती है, ठीक है, एज अ डिप्लोमेट के साथ में आप काम करते हैं, और आप जब भी बाहर जाएँगे तो आपको सैलरी डबल हो जाती है। यहाँ पे अस्सी जा रहे हैं तो दिल्ली में पोस्टिंग है, वहां जब वहां जाओगे, यूएसए में जाओगे, यूके में जाओगे, रसिया में जाओगे तो सैलरी आपकी डबल हो जाती है, वन सिक्सटी के आसपास आपको सैलरी वहां पे मिलेगी। टॉप मोस्ट लेवल की जॉब है, साल में दो से तीन ट्रिप आपका फॉरेन कंट्रीज का है, और आपका आने जाने का खर्चा, रहने का खर्चा सब कुछ होता है। जो आपने देखा है दिल्ली में एम्बेसीज देखा है, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड के यहाँ पर हैं, यहाँ पर रहते हैं, वैसे ही आप वहाँ पर जाकर के आप, आपका विजिट होगा। तो ये एमईए की पोस्ट है। इंस्पेक्टर में तो आप जो है एक्साइज इंस्पेक्टर, ये सारी चीजें बन सकते हैं। इनकम जीएसटी, इनकम टैक्स में इंटरेस्ट है, जीएसटी में इंटरेस्ट है, तो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बन सकते हैं। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर कितना बड़ा होता है ओहदा पता है ना आपको। आप सीबीआई के अंदर सब इंस्पेक्टर बन सकते हैं और आप एनआईए के अंदर जा सकते हैं। और ये पोस्ट मैंने बहुत कम पोस्ट बताई है, इसके अलावा भी बहुत सारे पोस्ट हैं। एक रास्ता आपके अंदर फिर आपका एक रेलवे का भी रास्ता आ जाता है, पर रेलवे का रास्ता ज्यादातर बच्चे आप चूज नहीं करते हैं। अब मैं बताता हूं आपको करना क्या चाहिए। आपको दो चीज करनी चाहिए बच्चे, कॉर्पोरेट के लिए अपने आप को प्रिपेयर रखना चाहिए। एक तो आप अपने पास में कैट रखो रखो अभी से, प्लस आप एसएससी रख लो, इक्वल्स टू हो जाता है बैंक। ये फॉर्मूला ध्यान रखना जीवन का। कैट करोगे तो हो सकता है कि आपने एमबीए के अंदर अचीव कर लिया, साथ में एसएससी भी कर लोगे तो एसएससी का मतलब होता है कि ये सारी चीजों की जो है एक ही एग्जाम होता है, वो आपके मार्क्स के हिसाब से पोस्ट आपको मिलता है। अच्छे मार्क्स से तो ऊपर की पोस्ट, कम मार्क्स से तो कम। एक ही पेपर होता है, एक ही दिन पेपर होता है, मार्क्स आपके जैसे आए तो हिसाब से हर साल पेपर होंगे इसके आपके। एक बार कोर्स कर लोगे आपको लाइफ में हर साल पेपर देने का आपको मौका मिलेगा, और ऐसा आपके पास में सत्ताईस तीस साल आपके एज जो है वो तभी तो दे सकते हो, ज्यादा नहीं दे सकते आप। एसएससी, उसके बाद एसएससी में सारे के सारे पोस्ट आपको मिल जाते हैं। दूसरी बात है कि दोनों को लेकर चलते चलते आप इतने प्रिपेयर हो जाते हैं कि कैट का कुछ सिलेबस और एसएससी का सिलेबस मिलकर के बैंक होता है, बैंक का सिलेबस इन दोनों से हल्का हो जाएगा, इन दोनों को करने से। तो फिर आपके तीन करियर बन जाते हैं, एक दो तीन। और आपको ना कोर्स लेके चलना है कौन सा, एक कैट का और एक एसएससी का, जिसके अंदर भी सिमिलैरिटीज हैं, सिक्सटी परसेंट सिमिलैरिटीज हैं जिसके अंदर भी, फोर्टी परसेंट ही डिफरेंट है। तो कोर्स एक, और करियर तीन जगह पर बिल्ड कर सकते हैं। और मैं ये कहूँगा कि मैं एक ही COURSE में सब कुछ नहीं पढ़ा रहा, बिल्कुल ऐसा मैं नहीं कहूँगा। मेरा कैट का बैच अलग है, मैंने बताया आपको साठ परसेंट सिमिलरिटीज है, चालीस परसेंट तो नहीं है ना, तो जो अलग ही बैच चलेगा कैट का। कैट का एक अलग बैच है आपका, कैट के अंदर, और आपका जो एसएससी का बैच अलग है, और आपका इन दोनों को लेके चलोगे, बैंक के बैच की कोई नीड नहीं है आपको। तो इस तरीके से आप अपने करियर के अंदर अपने आप को बूस्ट कर सकते हो। और आप लोग ऑलरेडी bcom के जो बच्चे हैं, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, जो बच्चे अपने पास में bcom या फिर ऑनर्स के हैं, इन्होंने ऑलरेडी पेड में है, अभी ये दोनों के दोनों आपका टू थाउजेंड रुपीज का मिनिमम बता रहा हूं मैं आपको, इतना कम तो एक कैट का भी कहीं नहीं मिलता है, दोनों में बता रहा हूं दो हजार रुपए का है। और इस समय अगर आप एक भी पेड कोर्सेज में bcom के एनरोल्ड हो तो दोनों के दोनों आपका ट्रिपल नाइन में मिलेगा, दोनों कैट और एसएससी। तो ये करियर बता दिया, चाहे मुझसे पढ़ो या फिर आप किसी और से पढ़ो, वो मैटर नहीं करता है, बट आप अभी तक अपने करियर को डिसाइड आपने नहीं कर रखा है तो आप कर लीजिए, ये चीजें मैटर करती हैं। क्लियर है बच्चे? तो इन बातों का ध्यान रखना है आप लोगों ने, और फिर नेक्स्ट क्लासेस में आगे हम टॉपिक को थोड़ा तेजी से बढ़ाएंगे। बाकी आप कोई डाउट है तो पूछिए। सर लाइव क्लासेस में कौन सी क्लास स्टार्टिंग सारी क्लासेस देखनी है, और सिलेबस का इंट्रोडक्शन फर्स्ट क्लास में हो चुका कि आपको सिलेबस में क्या क्या है। सिलेबस कब तक होगा? एग्जाम से दस दिन पहले होगा। अब आप सवाल है कि सर एग्जाम दस दिन पहले हो तो हम खुद खुद कब पढ़ेंगे? तो एग्जाम से दस दिन पहले पूरा सिलेबस नहीं होगा, एग्जाम से दस दिन पहले जो लास्ट वाला चैप्टर होगा वो होगा, उससे अभी वाला पढ़ाया तो ये अभी रिवाइज करो ना। नहीं, एग्जाम से दस दिन पहले तो लास्ट वाला चैप्टर खत्म हो रहा होगा ना आपका, तो उस लास्ट चैप्टर को तो दस दिन रिवाइज कर सकते हो आप, बट बाकी तो पहले खत्म हुआ है आपका, तो उसको तो तब से रिवाइज कर सकते हैं आप एग्जाम से दस दिन पहले। ठीक है बच्चे, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में। Thank you ji, thank you so much.